हेलो दोस्तों, वेलकम, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। जी हाँ, इसमें आप सभी को जैसा कि लिखा हुआ है तीन सवालों के जवाब सिर्फ एक ही वीडियो में। मैं यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल आपको देने वाला हूँ जो कि आपके हर SSC MTS के बच्चे के मन में है, और यहाँ तक एक और अपडेट जो कि एसएससी सीजीएल के बच्चों के रिगार्डिंग है वो भी आपको मैं देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें, क्योंकि चैनल बेहद इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए और मैं पल पल की अपडेट आपको इसी के माध्यम से देता रहूंगा। तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि हमें भी थोड़ा सा अच्छा लगता रहे और हम भी समझें कि हमारी फैमिली बढ़ रही है। सबसे पहले तो दोस्तों एक यहाँ पर मैटर ये चल रहा है कि बहुत सारे बच्चों के मन में ये कंफ्यूजन बनी हुई है कि सर जो हमारा सेक्शन वन है, सेक्शन वन एमटीएस का, यानी कि जिसमें हमारे पास जीके और रीजनिंग, माफ़ कीजिए मैथ और रीजनिंग आई हुई है, तो क्या उसके भी नंबर जुड़ेंगे, क्या ये क्वालिफाइंग जो है तो इसके लिए भी कट ऑफ आएगी जैसे कि सीजीएल 2022 के अंदर आई थी। तो ऐसा फिलहाल नहीं होगा क्योंकि वहाँ पर चीज़ें नहीं लिखी हुई थी, पर यहाँ पर मैं आपको फिर से नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ कि क्या लिखा हुआ था। तो मोड ऑफ सिलेक्शन आप जैसे ही नोटिफिकेशन में खोलेंगे वहाँ पर लिखा है the recruitment process for the post of MTS will consist of session one and session two in CBT mode. The performance of the candidate in session 1 will be evaluated first and performance in session 2 would be evaluated only if a candidate qualify in session. यानी कि इन्होंने ये लिखा हुआ है कि एक बच्चा की जो सेशन टू की जो कॉपी है जिस पर कट ऑफ या मेरिट बननी है वो तभी इवेल्युएट की जाएगी जब आप सेशन वन में क्वालिफाई होंगे, यानी कि प्रियोरिटी उसे दी जाएगी। उसमें क्वालिफाई अगर आप हैं तभी आपके लिए सेशन टू वैल्यू रखेगा, वरना कोई भी मतलब नहीं है। Minimum qualifying marks in session 1 and as well as in session 2 of computer based are 30%, 25%, 20%. अब ये पॉइंट जो है यही थोड़ा सा बच्चों को कंफ्यूज कर रहा है क्योंकि इसमें दोनों सेशन के बारे में उन्होंने दे रखा है। ठीक है, तो देखिए ये कुछ इसी तरह की बात है। जो पहले हम लोग का रिजल्ट निकलता था तो हम लोग को 60% पे फर्स्ट फिर सेकंड ऐसा कह दिया जाता था, लेकिन जो रैंक निकलती थी वो तो कुछ और होती थी, है ना। तो इसको लेकर आप कंफ्यूजन मत होइए। फिलहाल एसएससी के द्वारा ऐसा कुछ भी नहीं कहा गया कि सेशन वन की भी कट ऑफ आएगी, पर अगर ऐसा होता है तो फिर चीज़ें बहुत चेंज हो जाएंगी और रिजल्ट में बहुत ज़्यादा चीज़ें आपको बदलने को देखने को मिल जाएंगी। ठीक है, तो ऐसा फिलहाल कोई अपडेट नहीं है। आप केवल सेशन टू के मार्क्स अपने काउंट करिए और उसी के आधार पर अपने नॉर्मलाइजेशन वगैरह जो भी चीज़ें हैं देखनी है वो देखिए। दूसरा क्वेश्चन है SSC MTS HAVALDAR के रिगार्डिंग, जो कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन में लिखा हुआ था। लिखा है it is one ratio five for more than this. तो यहाँ पर आप पढ़ सकते हो for the post of havildar candidates will be shortlisted in the ratio of one ratio five vacancies for appearing in PT PST. यानी कि जो हवलदार के लिए बच्चे बुलाए जाएंगे वो एक रेशियो पांच के अनुपात में बुलाए जाएंगे, एक पर पांच के लिए। ये साफ साफ इन्होंने लिखा हुआ है, ये आप देख सकते हैं। अब रही बात उन बच्चों के लिए जो एमटीएस वाले हैं, यानी कि जिन्होंने हवलदार के लिए अप्लाई नहीं किया है, तो वो परेशान ना हो, उनकी चीज़ें जैसे चल रही थी वैसे ही चलेंगी। यहाँ पर फिलहाल ऐसा कुछ नहीं लिखा है। ठीक है, तो हवलदार वाले बच्चे खुश हो जाएं। और हवलदार को आपको मालूम है फिजिकल भी आपका होना है, तो आपकी कट ऑफ निश्चित तौर पर कम लगने वाली है थोड़ी सी।
ठीक है, तो आप तैयार रहिए और अपने फिजिकल की बेशक तैयारी करते रहें, उसमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। और the last thing is SSC CGL का अभी आपको मालूम है, हाल फिलहाल में सीजीएल 23 का admit Card जारी किए गए हैं। तो बहुत सारे बच्चों के सवाल आ रहे हैं, सर मेरा admit Card अभी नहीं आया, कहाँ से देख रहे हो, ये दुनिया भर की चीज़ें आ रही, तो घबराने की जरूरत नहीं है। आप देख सकते हैं कि download admit card for combined graduate level examination to be held 14 से 27, है ना, 14 27 के बीच में आपको होना है। तो आपके जो स्टेटस हैं वो जारी किए गए हैं। जैसे कि देखिए उत्तर प्रदेश बिहार में अगर हम बात करें सेंट्रल में तो लिंक अवेलेबल सून, राजस्थान दिल्ली उत्तराखंड में तो स्टेटस जारी है, admit Card जारी है। मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में लिंक एक्टिवेट सून। तो ये चीज़ें जो है ऑर्डर में चल रही हैं, किसी किसी का दिख रहा है, किसी किसी का नहीं दिख रहा, किसी का स्टेटस दिख रहा है। आज से कुछ दिनों के अंदर ये चीज़ें आपको दिखने लगेंगी, प्रोसेस में चीज़ें आ चुकी हैं। ठीक है, एक दो तीन लग सकता है आपको, तो घबराने की जरूरत नहीं, सबके साथ ऐसा है, बिल्कुल आप आ, काउंट रहिए आराम से और अपने सिलेक्शन की तैयारी करिए, मेहनत करते रहिए। ठीक है, तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।